आज हम Solution करेंगे Ncert class 10 की एक्सरसाइज 8.2 का, ठीक है। यदि आपने 8.1 Solution की वीडियो और ये जो मान है आपका 60 डिग्री, 30 डिग्री, 45, 90 को कैसे याद करें ट्रिक के हिसाब से और कैसे निकाला जाता है, तो इसकी वीडियो की लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप जाकर वहाँ चेक करें, ठीक है। चलिए तो Solution करते हैं नंबर फर्स्ट की। साइन 60 का वैल्यू आपका होता है रूट थ्री बाई टू, सरल करना है आपको, ठीक है। Cos 30 का मान भी रूट थ्री बाई टू होता है, साइन 30 का मान वन बाई टू, Cos 60 का मान भी वन बाई टू। देखिए कुछ नहीं है बीच में, मतलब मल्टीप्लाई है करना है, ठीक है। ये मल्टीप्लाई है, सॉरी, थ्री बाई फोर हो जाएगा plus one by four, value देखें तो फोर बाई फोर कट कर मान एक, तो ये आपका पहला का आंसर यानी वन हो गया, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर दो को ध्यान देते हैं। क्वेश्चन नंबर दो देखें तो हमारा बिल्कुल सेम है, लेकिन बट आपको सिर्फ स्क्वायर दिया हुआ है, कहीं कहीं पे दो दिया हुआ है, ठीक है। तो टू इंटू टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू वन होती है, ठीक है। Cos 30 का वैल्यू जो होता है रूट थ्री बाई टू का होल स्क्वायर माइनस इसका मान भी रूट थ्री बाई टू का होल स्क्वायर। देखिए पहले आप ध्यान दीजिए, एक मान प्लस में है एक मान माइनस में, दोनों का मान सेम स्क्वायर में, तो ये खत्म हो जाएगा। टू इंटू वन का स्क्वायर यानी टू इंटू वन बराबर टू आंसर, यानी क्वेश्चन नंबर टू का आंसर कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। चलिए तो क्वेश्चन नंबर थ्री आप ध्यान दीजिए, ज़्यादा कुछ इसमें हमको करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। जो प्रश्न कहता है आपको उसके हिसाब से चलिए, आपका आंसर डेफिनेटली आएगा। Cos 45 की जो वैल्यू होती है वो sin 45 यानी वन बाई रूट टू बटा सेक थर्टी का जो मान होता है two by root three plus cos thirty का मान टू होता है, ठीक है। चलिए तो वन बाई रूट थ्री बटा नीचे देखिए एलसीएम रूट थ्री, देखिए two plus two root three हो जाएगा इसका वैल्यू, ठीक है। जैसे बारी बारी से आपको कहा जाता है बस आपको वही करना, ठीक है। वन बाई रूट टू बटा देखिए आप ध्यान देती है ऊपर चला जाएगा रूट थ्री बटा टू प्लस टू रूट थ्री, ठीक है। अब ध्यान दीजिए क्या हो जाएगा, ऊपर का गुना ऊपर से नीचे वाले का गुना नीचे से हो जाएगा। देखिए रूट का गुना रूट से होता है, ये चीज़ याद रखिए, बाहर वाले का गुना बाहर वाले से। देखिए two root two, two root two two three two या सिक्स हो जाएगा, ठीक है। देखिए लेकिन इतना आंसर आपके बुक में नहीं देता है, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, इसका हर परमेकर नीचे का जो वैल्यू है बस वही वैल्यू लिखना है हमको, एक बार ऊपर और एक बार नीचे, लेकिन साइन में अंतर, यहाँ प्लस साइन तो माइनस, ठीक है, बस बन गया हमारा, बस इतना ही नहीं। थ्री टू जा, देखिए इससे तो गुना होगा नहीं, ये इससे गुना होगा, थ्री टू जा six, two root six minus two root under eighteen by देखिए A plus B into A minus B पर बैठ रहा है तो ए का होल स्क्वायर माइनस बी का होल स्क्वायर हो जाएगा आपका मान। अब देखिए ऊपर वाले देखिए two root six minus two root eighteen को हम देखें तो इस प्रकार तोड़ सकते हैं, थ्री थ्री जा नाइन टू जा एटीन हो जाएगा बाई देखिए दो का स्क्वायर चार, चार दो देखिए फिर ये कटेगा, चार दूनी आठ माइनस दो का स्क्वायर सो, दो का स्क्वायर चार, चार गुने छः चौबीस, ठीक है। अब देखिए टू रूट सिक्स माइनस इसका देखिए तो ये निकल जाएगा, टू थ्री टू या six root two by minus sixteen. देखिए माइनस तो मान आना नहीं है हमारा, तो सबसे पहले हम दो कॉमन लेते हैं, ठीक है, माइनस दो कॉमन लेते हैं क्योंकि माइनस देखिए माइनस खत्म हो जाएगा। अब देखिए तो ये हो जाएगा आपका माइनस में, ठीक है, क्योंकि ये देखिए इससे दो तो निकल गया, बचा आपका रूट सिक्स प्लस ये देखिए इसका दो दो निकल गया तो थ्री टू जा सिक्स रूट टू बटा माइनस सिक्सटीन, देखिए माइनस से माइनस खत्म, टू एट जा सिक्सटीन, ठीक है। तो इसीलिए आपका जो आंसर हो जाएगा three root two minus root six by eight, यही आपका आंसर हो गया, ठीक है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार की ओर। चलिए तो क्वेश्चन नंबर चार हम ध्यान दें तो चार नंबर चलिए मान निकालते हैं। साइन थर्टी का मान one by two, tan forty five का मान वन माइनस कॉसेक सिक्सटी का मान टू बाई रूट थ्री बटा देखिए सेक थर्टी का मान two by root three plus cosec साठ का मान one by two plus one. अब देखिए क्या करते हैं, इन दोनों को सबसे पहले जोड़ देते हैं। अब जोड़ेगा तो थ्री बाई टू आएगा minus two by root three, नीचे देखिए इन दोनों को जोड़ दीजिए तो मान आपका जो होगा वो बिल्कुल सेम ही आएगा, three by two plus two root three. हमने क्या किया, सिर्फ इसको पीछे कर दिया, इसको आगे, क्योंकि देखिए ऊपर भी सेम नीचे भी सेम हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इतना में तो हमारा आंसर आ नहीं रहा, तो चलिए इसका हर परिमेयीकरण करते हैं, ठीक है। चलिए हर परिमेयीकरण करते हैं, ध्यान दीजिए क्वेश्चन। चलिए थ्री बटा टू माइनस टू बटा रूट थ्री बटा थ्री बटा टू प्लस टू बटा रूट थ्री। तो हमने क्या बताया कि मान जो है वो आपको सेम रखना है, ठीक है, मान में कभी चेंजिंग नहीं करना है, बस साइन का अंतर प्लस है तो माइनस, ठीक है। थ्री बटा टू माइनस टू बटा रूट थ्री का होल स्क्वायर हो जाएगा आपका, ठीक है। नीचे A plus B into A minus B पर चला जाएगा, तो ए का होल स्क्वायर माइनस बी का होल स्क्वायर ठीक है, अब ध्यान दीजिए इसके आगे ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ठीक है, आप इसका मान निकालेंगे तो मैं इसका मान देखिए निकाल देता हूँ डायरेक्ट, आप इसका मान डिटेल से निकाल लीजिएगा तो इसकी वैल्यू आएगी तैतालीस माइनस चौबीस रूट थ्री, ठीक है, बटा देखिए इसका मान आप निकालिएगा तो इसकी जो वैल्यू आएगी दोनों को निकाल के इसकी वैल्यू ग्यारह आएगी, ठीक है। डिटेल में इसकी आप निकाल लीजिए, मान जो होगा देखिए टू रूट थ्री नीचे टू रूट थ्री ऊपर, ये दोनों तो कट ही जाएगा, जो मान होगा वो ऊपर वाला ही आपका होगा, ठीक है। तो आप ध्यान दीजिए जो आपका आ जाएगा वही आपकी आंसर हो जाएगी, ठीक है। इसके आगे आपको करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। चलिए तो ये था आपका, ध्यान दीजिए। यहाँ देखिए एक तरीका और है, ठीक है, थोड़ा सा देखिए चेंज करते हैं, और यदि आप आस आपको थोड़ा सा कड़ा लग रहा होगा तो देखिए एक तरीका और था, आपको three by two minus two बटा रूट थ्री बटा three by two plus two root three आप यहाँ पर कर सकते थे, ऊपर वाले का भिन्न का जोड़ निकाल लेते आप, तो वैल्यू आती three root three minus four by two root three, ठीक है। नीचे का वैल्यू आप निकालते तो three root three plus four by two root three, ठीक है, यहाँ से कट गया था, ठीक है। तो अब बचता है आपका three root three minus four बटा three root three plus four. अब आप चाहते तो three root three minus four by three root three plus four इसका परिमेयकरण कर सकते थे, ठीक है, three root three minus four बटा three root three minus four, ठीक है, तो आ जाती है आपकी वैल्यू आसानी से। देखिए सत्ताईस माइनस सोलह, देखिए इसकी वैल्यू आराम से आप निकाल सकते थे। देखिए सत्ताईस में सोलह गया, वैल्यू ग्यारह, देखिए आ गया आपका आंसर। तो आप चाहें तो ऊपर वाले या नीचे वाले तरीका आप अपना सकते हैं। देखिए मैं हर क्वेश्चन जैसे ही आपका क्वेश्चन नंबर वन पूरा खत्म होगा हम उसकी फ़ोटोज़ आपको क्वेश्चन के लास्ट में डाल देंगे, आप उसे देख के आराम से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच ध्यान देते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव बहुत आसान सवाल है, आप बना सकते हैं। Five into cos cos sixty का मान वन बाई टू का whole square plus four into sec thirty का मान टू बाई रूट थ्री का होल स्क्वायर क्योंकि स्क्वायर कहता है, माइनस टेन का मान एक होता है टेन फोर्टी फाइव का, तो वन का स्क्वायर बटा, याद रखिए एक फॉर्मूला है कि sine square theta plus cos square theta, यानी साइन स्क्वायर में हो कॉस स्क्वायर में हो और एंगल का मान सेम हो, ठीक है, तो उसका मान हम डायरेक्टली एक लिखते हैं। यानी आपको याद रखना है sine square theta plus cos square theta का वैल्यू एक होती है, आपकी एक फॉर्मूला है, ठीक है, इसके हिसाब से। देखिए फाइव बाई फोर हो जाता plus four into four by three minus one, देखिए फाइव बाई फोर गुने सिक्सटीन बाई थ्री ये प्लस में है माइनस वन। चलिए तो इसकी वैल्यू आप निकालते बारह आती, ठीक है, fifteen plus sixty four minus बारह, देखिए इसकी वैल्यू जो आती है सिक्सटी सेवन बटा ट्वेल्व आती, ठीक है। ये थी आपकी क्वेश्चन नंबर वन की सॉल्यूशन, ठीक है। इसकी फ़ोटोज़ आपको मिल जाएगी, आगे जाइए, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर दो आप ध्यान दें तो कहता है सही उत्तर चुनिए, ठीक है। तो आपको इसको सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए सॉल्व करते हैं। टू इंटू, ठीक है, जो वैल्यू आपको कहता है उस वैल्यू को रखिए और आपका जो मान है वो आ जाएगा। चलिए तो टेन थर्टी का जो वैल्यू होता है वन बाई रूट थ्री बटा one plus one by root three का होल स्क्वायर, ठीक है। ध्यान दीजिए आप इसको सॉल्व कीजिए तो टू बटा रूट थ्री बटा one plus one by three हो जाता, ठीक है। ध्यान दीजिए आगे, टू बटा रूट थ्री बटा मान निकालते तो चार बटा तीन, ठीक है, बराबर टू बटा रूट थ्री गुने थ्री बाई फोर, देखिए हो जाता आपका। अब देखिए थ्री बटा टू रूट थ्री आपकी वैल्यू आ जाती। अब ध्यान दीजिए आप इसका हर परिमेयकरण कर दीजिए, ठीक है, तो टू रूट थ्री बटा टू रूट थ्री, ठीक है। अब देखिए सिक्स रूट थ्री बाय देखिए इसके वैल्यू थे दो दूनी चार दिया बारह, कट कर मान दो यानी रूट थ्री बाई टू। अब देखिए कि आपके जो ऑप्शंस चार दिए हुए हैं इसका मान इनमें से कौन है। चार ऑप्शन आपके ये रहे, साइन सिक्सटी, साइन सिक्सटी का value root three by two होता है, ठीक है। कॉस कॉस सिक्सटी का value one by two, tan sixty की जो वैल्यू होती है वो रूट थ्री, साइन थर्टी का मान वन बाई टू। अब देखिए इन चारों ऑप्शन में किन का मान रूट थ्री बाई टू आता है, यानी पहले का ऑप्शन का मान आता है साइन सिक्सटी का मान, तो यही आपका आंसर हो जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार आप प्रश्न को बना सकते हैं, ठीक है। एक बार आप देख लीजिए, ध्यान दें। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो की ओर। चलिए क्वेश्चन नंबर दो ध्यान दीजिए, बिल्कुल उसी तरह आपको बना दिया ना, one minus tan tan forty five का मान वन का स्क्वायर बटा वन प्लस वन का होल स्क्वायर, ठीक है। तो वन माइनस वन का स्क्वायर जीरो बटा वन प्लस वन का मान टू। अब देखिए इसका मान जीरो। अब देखिए प्रश्न में जीरो कहाँ है, फोर में, तो यही आपका आंसर हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर।
चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री का था साइन टू ए बराबर टू साइन ए सत्य है यदि। प्रत्येक एंगल को आपको रख के देखना पड़ा। सबसे पहले देखिए यदि ए बराबर जीरो रखते हैं, ठीक है, तो साइन दो गुने जीरो, साइन देखिए ए का मान जीरो, ठीक है, जीरो डिग्री बराबर दो गुना साइन ए यानी साइन जीरो डिग्री की वैल्यू जीरो, ठीक है, साइन दो यानी जीरो बराबर जीरो, यानी यह देखिए यहाँ पर जो मान है वो बराबर आ गया, यानी साइन टू ए या साइन टू साइन ए, इन दोनों तरफ की वैल्यू बराबर आनी चाहिए। चलिए इसी प्रकार साइन थर्टी का देख लेते हैं। यदि ये बराबर थर्टी लेते हैं, ठीक है, तो साइन टू थर्टी यानी दो बार थर्टी का मान आप रखिए साइन थर्टी का, तो आ जाता है आपका वन बराबर देखें इंटू टू, क्या ये मान बराबर है? नहीं, यानी साइन थर्टी के लिए मान बराबर नहीं होता है आपका। देखिए ऐसे भी पहला अगर ऑप्शन कोई भी मिल गया तो वही आपका आंसर, यानी इसका मान कितना हो जाएगा जीरो, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन चार देखते हैं। चलिए चौथा जो प्रश्न है वो आपके पहले दूसरे प्रश्न की तरह ही मिलता जुलता है। चलिए थर्टी की वैल्यू रखनी है, यानी देखिए टू इंटू थर्टी यानी टेन थर्टी का जो मान वन बाई रूट थ्री बटा one minus one by root three का होल स्क्वायर, ठीक है। देखिए वैल्यू हो जाएगी टू बाई रूट थ्री बटा one minus one by three, ठीक है। अब ध्यान दीजिए टू बटा रूट थ्री बटा वैल्यू निकाले टू बाई थ्री बराबर टू बाई रूट थ्री गुने थ्री बाई टू, देखिए कट जाएगा यानी थ्री बाई रूट थ्री। अब देखिए आप क्या कीजिए, इसका हर परिमेयकरण कर दीजिए, ठीक है। अब देखिए three root three by three, three से थ्री कट यानी रूट थ्री। अब देखिए आपके जो चार ऑप्शन है उसमें किसका मान रूट थ्री के मान से बिल्कुल मिलता जुलता है। Cos सिक्सटी का मान आप देखिए तो Cos सिक्सटी का जो मान होता है वो वन बाई टू है, साइन सिक्सटी का मान रूट थ्री बाई टू है, ठीक है, टेन सिक्सटी का मान रूट थ्री है, साइन थर्टी का मान वन बाई टू, तो किसका मान टेन सिक्सटी का मान। चलिए तो इसका ऑप्शन कितना हो जाएगा आपका थ्री। चलिए इस प्रकार आपके दो प्रश्नों तक के उत्तर हो चुके हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री चलते हैं।
ये तो क्वेश्चन नंबर आपका तीन देखते हैं। यदि आपने दो चर वाले रैखिक समीकरण पढ़ा है तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाए, क्योंकि क्वेश्चन दो चर वाले रैखिक समीकरण यदि नहीं पढ़ा तो कोई बात नहीं, मेरे चैनल पर दो चर वाले रैखिक समीकरण की वीडियो आएगी। आप बस चैनल पर बने रहिए, चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि हम ऐसे ही सॉल्यूशंस और एजुकेशन से रिलेटेड चैनल हम लाते रहते हैं। ठीक है, तो चलिए देखिए, ध्यान से देखिए, ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है।
चलिए प्रश्न के हिसाब से देखते हैं। तो कहता है टेन ए प्लस बी बराबर रूट थ्री, ठीक है। अब ध्यान दीजिए, तो सबसे पहले आपको ये सोचना है कि रूट थ्री जो है, देखिए आपको एल एच एस में दिया है टेन ए प्लस बी, ठीक है। तो आपको ये सोचना है कि इधर साइड में यानी आर एच एस में किसका मान रूट थ्री के बराबर होता है, ठीक है। तो आप सिर्फ ये सोचिए किसका मान रूट थ्री के बराबर होता है, बस आपने ये सोच लिया तो आपका आंसर तुरंत ही आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए, तो यदि आप ध्यान दें कि टेन ए प्लस बी बराबर इसकी जो वैल्यू है टेन सिक्सटी से मिलती जुलती है, ठीक है। तो ये देख लीजिए, तो टेन से टेन खत्म, आपको बच गया ए प्लस बी बराबर सिक्सटी, ठीक है। इसको हमने बना लिया समीकरण एक, ठीक है, पूरा। देखिए एक का तो काम हो गया, बचा दूसरा, टेन ए माइनस बी बराबर वन बाई रूट थ्री, इसीलिए टेन ए माइनस बी, तो ये किसका मान एक बटा रूट थ्री के बराबर, टेन थर्टी का मान, ठीक है। चलिए, तो टेन से टेन खत्म हो गया, ठीक है। अब देखिए तो बच गया क्या, ए माइनस बी बराबर थर्टी डिग्री, ये आपका हो गया समीकरण दो। चलिए तो समीकरण एक तथा दो से देखते हैं, ठीक है। यदि आप नहीं नोट करते नोट कीजिए, समीकरण एक प्लस दो से, यानी एक और दो को जोड़ देते हैं, ए प्लस बी बराबर साठ, ठीक है, ए माइनस बी बराबर थर्टी डिग्री। चलिए इसको हमको जोड़ना है, ठीक है, तो बी से बी खत्म, आपका टू ए बराबर नाइन्टी डिग्री हो गया, दो से दो से कटा पैंतालीस डिग्री, ए की जो वैल्यू आ गई वो पैंतालीस डिग्री आ गई, ठीक है। तो देखिए समीकरण एक में, ठीक है, एक में ए का मान देने पर, ए का मान देने पर, ठीक है, ए प्लस बी बराबर साठ है, ठीक है, साठ डिग्री है, तो ए की वैल्यू पैंतालीस देते हैं प्लस बी बराबर साठ डिग्री, तो इसीलिए बी बराबर साठ डिग्री माइनस पैंतालीस डिग्री बराबर पंद्रह डिग्री आपकी आंसर आ गई, ठीक है। तो इस प्रकार आपकी इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार में।
चलिए क्वेश्चन नंबर चार का पहला प्रश्न देखें तो कहता है, देखिए आपको उत्तर सत्य है या असत्य वो चुनना है, ठीक है। तो ध्यान दीजिए, साइन ए प्लस बी बराबर साइन ए प्लस बी, तो आपको चेक करना है क्या सही है या नहीं। एक काम करते हैं, ए बराबर भी थर्टी डिग्री ले लेते हैं और बी बराबर भी थर्टी डिग्री ले लेते हैं, ठीक है। चलिए तो sine thirty degree plus thirty degree बराबर sine thirty degree plus sine thirty degree. देखिए यहाँ पे एक छूट गया है, यहाँ पर भी है साइन बी, ठीक है। तो आप देख लीजिएगा बुक में आपका ऐसे दिया होगा। तो साइन थर्टी प्लस थर्टी यानी साइन सिक्सटी डिग्री का मान, साइन थर्टी डिग्री की value one by two plus, ठीक है, वन बाई टू, इसकी वैल्यू जो है रूट थ्री बाई टू है, बराबर देखें तो थ्री बाई टू। देखें तो क्या है इसकी वैल्यू मिलती है? नहीं, ठीक है, इसीलिए यह जो होगा असत्य होगा, ठीक है। यानी पहला जो प्रश्न है आपको क्या है, असत्य है, ठीक है। चलिए दूसरा प्रश्न देखें, यदि कहता है क्या थीटा की वैल्यू बढ़ाई जाए तो क्या साइन थीटा का मान बढ़ता है? देख लेते हैं। साइन यदि जीरो डिग्री मान जीरो, साइन थर्टी डिग्री तो मान one by two, sine forty five degree तो value one by root two, sine sixty degree तो value root three by two, sine नब्बे डिग्री तो वैल्यू वन। हम देखें तो थीटा का मान इंक्रीज कर रहा है यानी बढ़ रहा है, ठीक है। यदि थीटा का वैल्यू जैसे जैसे हम बढ़ा रहे हैं तो मान क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, यानी यह जो है वो सत्य है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन में हमारा कहता है थीटा की वैल्यू बढ़ाई जाए तो क्या कॉस थीटा का मान बढ़ता है। चलिए cos theta, cos zero degree बराबर एक, कॉस थर्टी डिग्री बराबर root three by two, cos forty five degree value one by root two, cos sixty degree value one by two, cos ninety degree value zero. हम देख रहे हैं कि यह जो है बढ़ नहीं रहा है बल्कि यह घट रहा है, ठीक है। यानी एक देखिए सबसे बड़ा था उससे छोटा छोटा यानी घट रहा है, ठीक है। लेकिन हमारा प्रश्न कहता बढ़ता है, यानी ये भी क्या है आपका असत्य है, ठीक है। चलिए चौथे प्रश्न को ध्यान दीजिए। चौथा प्रश्न हमारा कहता है कि साइन थीटा बराबर कॉस थीटा, थीटा पर हर मान के लिए सेम है। देख लेते हैं, यदि हम साइन थर्टी डिग्री ले लेते हैं बराबर कॉस थर्टी डिग्री ले लेते हैं, ठीक है। साइन थर्टी का मान one by two, cos thirty का मान रूट थ्री बाई टू, क्या बराबर है? नहीं। तो हमारा जो प्रश्न है वो क्या हो गया, असत्य हो गया, ठीक है।
चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव को। चलिए कॉट ए का मान ए बराबर जीरो के लिए परिभाषित, यानी थीटा का मान जीरो के लिए परिभाषित नहीं है। देखिए कैसे, कॉट थीटा का जो मान होता है वो वन बाई टेन थीटा होता है, ठीक है। यदि टेन थीटा का देखें जीरो के लिए, यानी कॉट जीरो डिग्री बराबर एक बटा टेन जीरो डिग्री, ठीक है। तो एक बटा, देख ध्यान दे, चलिए तो टेन जीरो का मान जीरो होता है, ठीक है, यानी ये क्या है आपका अपरिभाषित है, ठीक है, अपरिभाषित है, यानी कॉट जीरो का मान क्या है, अपरिभाषित है, यानी ये आपका जो कथन है वो सत्य है, ठीक है। तो इस प्रकार आपके सभी प्रश्नों के उत्तर हो गए, ठीक है। चैनल को लाइक करें, ठीक है, और नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे ही वीडियो हम लाते रहते हैं। चलिए धन्यवाद, जय हिंद।